हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम ज्योतिष ज्ञान में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। दर्शकों, आज हम एक बहुत अहम विषय को लेकर बात करेंगे और एक ऐसा विषय जिसको लेकर शायद आप ये सोचेंगे कि क्या इसका संबंध भी ग्रहों से हो सकता है, तो हाँ, क्यों नहीं हो सकता। वो कौन सी ऐसी चीज है जिसका संबंध ग्रहों से नहीं हो सकता है, आपकी जन्मपत्रिका से नहीं हो सकता, आपकी हाथ की रेखाओं से नहीं हो सकता। तो आज भी एक बेहद अहम विषय पर चर्चा होगी। क्या होगा वो विषय जरूर बताएंगे आपको, मगर उससे पहले स्वागत करते हैं हमारे बेहद खास मेहमान का। जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, कई बार हम देखते हैं कि व्यक्ति का बार-बार नुकसान होता है, जैसे गाड़ी का अचानक से एक्सीडेंट हो जाना या मोबाइल आदि चोरी हो जाना। हम कहीं जाते हैं, मोबाइल आपका चोरी हो जाता है एकदम से, या आपका वॉलेट चोरी हो जाता है, या कभी कुछ ना कुछ ऐसी छोटी-छोटी घटनाएं होती हैं।
हम्म
इनका संबंध ग्रहों से किस प्रकार से है, ये बताइए।
जी, आपकी जेब कट जाती है, है ना? आपके बहुत सारे पैसे चोरी हो जाते हैं, आपके घर के बहुत सारे सामान कई बार गुप्त तरीके से गायब होने लगता है, कई बार आपका गोल्ड गुम हो जाता है, कई बार ऐसी चीज़ें भी गायब हो जाती हैं, न जाने कहाँ चली जाती हैं कि व्यक्ति आरोप लगाने से भी डरता है कि भाई किसके ऊपर और आरोप लगाएं, किसको हम इसमें बुरा साबित करें। लेकिन क्या ये सब चीज़ें हमारे ग्रहों से होती हैं? जी हाँ, वास्तविकता है। इंसान की जन्म पत्रिका हो या इंसान के हाथ की रेखाएं हों, नुकसान का योग भी आपकी हथेली में छिपा होता है। यश अपयश हमें अपने कर्मों के हिसाब से मिलता है और हमारी हथेली में हमारे कर्मों का लेखा जोखा छिपा होता है। आइए कुछ ऐसी ही आपसे बात करते हैं। आपकी हथेली, जिस प्राणी की हथेली में खास तौर से उसकी हृदय रेखा में बहुत सारे कट होंगे, मस्तिष्क रेखा में बहुत सारे कट होंगे, जिस प्राणी की हृदय रेखा कटों से आयुक्त हो और उसकी मस्तिष्क रेखा भी ऐसे कटों से भरी हुई हो, ऐसे प्राणी अमूमन अपने नुकसान के स्वयं जिम्मेदार होते हैं। जी हाँ, कैसे? अब कई बार कहते हैं ना, लापरवाही हटी और दुर्घटना घटी, कि कई बार हम अपने सामान का ध्यान नहीं रखते और वो हमने ध्यान रखा नहीं और हमारा सामान गायब हो जाता है। कई बार हम विशेष प्रकार से चौकन्ने जीवन में नहीं रहते तो हमारा नुकसान हो जाता है। कई बार ऐसे स्थान से हमारी चीज़ें चोरी हो जाती हैं, ऐसे स्थान से हमारा नुकसान हो जाता है कि वहाँ सिर्फ ये झलकता है कि हमारी लापरवाही है। हम माने ना माने वो बाद की बात होती है, लेकिन हर व्यक्ति ये कहता है भाई ये तो चीज़ आपकी नुकसान हुई है या ये काम आपकी लापरवाही में हुआ, ये पैसे चोरी हुए हैं आपकी लापरवाही में हुए, आपने लॉक को खुला छोड़ा, आपने ऐसा किया, आपको मालूम है ये पब्लिक पैलेस था, फिर भी आपने ऐसी लापरवाही की, तो ऐसा भी कई बार हो जाता। अब हम बात करते हैं कि हम लापरवाही भी नहीं करते, हम बहुत जीवन के क्षेत्र में बहुत चौकन्ने से रहते हैं, लेकिन उसके बाद भी बिजली गिर जाती है। क्यों साहब? कर्म फल, कर्म फल। एक व्यक्ति बहुत अच्छे से जीवन को जी रहा है और अचानक पता लगा कि उसके बहुत बड़ा नुकसान हो गया, कि साहब गोल्ड बहुत सारा गायब हो गया, साहब धन बहुत सारा गायब हो गया, और कहीं ना कहीं स्थिति ऐसी हो गई कि व्यक्ति की कई बार तो जीवन भर की जमा पूंजी चली जाती है, वो जमा पूंजी वो दोबारा जोड़ नहीं पाएगा। और कई बार ऐसी एज में जमा पूंजी जाती है कि जिस एज में हमारी आंखें जवाब दी जाती हैं, हमारे हाथ पैर कांपने लगते हैं, यानी कि अत्यधिक ओल्ड एज में ऐसा भी होता है। कई बार हम किसी के ऊपर बहुत विश्वास कर लेते हैं और अपने जीवन भर की कमाई उसको दे देते हैं। कई बार लालच भी आ जाता है कि भाई हमें दो पैसे का इंटरेस्ट मिल जाएगा, ब्याज मिल जाएगा, और वो सारी कमाई डूब जाती है। और कई बार हम ऐसे आदमी के हाथ में अपने पैसे को सौंप देते हैं कि साहब वो वापस ही नहीं आता। ऐसा कब होता है? आपकी हथेली, आपकी हथेली में आपकी फेट लाइन, जिसको हम आपकी भाग्य विधायिनी रेखा कहते हैं, जिस वक्त में आपकी ये भाग्य विधायिनी रेखा अगर आपकी हथेली में विपरीत फल दे रही हो और आपकी हथेली में यहाँ जो मंगल बसते हैं, मंगल नकारात्मक रेखाओं से आवृत हो गया हो, मंगल नकारात्मक रेखाओं से आवृत हो गया है और शनि आपके विशेष प्रकार से विपरीत फल की स्थिति में जा रहे हैं, या यूं कह लें कि शनि आपकी जन्म पत्रिका में भी नीच राशि के हैं, मेष राशि के हैं, और शनि की दशा और शनि की ही उसमें गोचर दशा में शनि विराजमान हो गए। तो कई बार ऐसी स्थिति हो जाती है कि ग्रह चाल ये बताती है कि बेटे अब आपका नुकसान होगा। हालांकि ऐसा नहीं है कि ग्रह ऐसा कराते हैं, कि सूर्य ऐसा कराते हैं, शनि ऐसा कराते हैं, नहीं, ऐसी बात नहीं है। मतलब वो वक्त ऐसा होता है कि जिस वक्त में ऐसा होता है। तो इसीलिए ध्यान रखें ऐसे वक्त को हम कैसे पकड़ें। अब उसके दो ही तरीके हैं, या तो आपकी हाथ की रेखाएं या आपकी जन्म पत्रिका। ऐसे वक्त से बचने के लिए हम उपाय क्या करें? कई बार हम रोज पूजा करते हैं, रोज भगवान का नाम लेते हैं, सब कुछ रोज अच्छे से करते हैं, लेकिन जिस दिन नुकसान होता है उस दिन ना भगवान का नाम लेते और दरवाजे पे लॉक लगाना भी भूल जाते हैं, नुकसान हो जाता है। कहते हैं, आज तक सब कुछ किया, बस आज ही चूक गए थे।
और आज ही ये काम हो गया। तो ऐसी स्थिति भी ड्यूटी और स्टार हमारे ग्रहों की वजह से, हमारे सितारों की वजह से हमारे ऊपर आती है। जी।
सर, अगर किसी व्यक्ति के साथ ऐसा बार-बार हो रहा हो कि नुकसान हो रहा है या किसी न किसी रूप में हानि हो रही है, तो बचाव के तौर पर वो क्या करे?
जी। देखिएगा दर्शकों, बार बार किसी न किसी तरह की हानि व्यक्ति को होना, बार बार किसी भी तरह का व्यक्ति को नुकसान होना, चाहे किसी भी रूप में हो, धन का हो, आदमी के तन का हो, मन का हो, किसी भी तरह का नुकसान आपको जब बार बार धन, मन, तन किसी भी रूप से होता हो तो व्यक्ति को मानसिक अशांति घेर लेती है। और जब प्राणी को मानसिक अशांति घेर लेती है तो प्राणी अपने बहुत सारे कार्यों से भी अछूता रह जाता है। क्यों? उसका दिमाग परेशानी में डूब जाता है और व्यक्ति कुछ कर नहीं पाता है। आपकी हथेली में मैंने अक्सर बताया है, अगर बहुत सारी अनगिनत रेखाएं भी जन्म ले लें तो भी तन मन धन की व्यक्ति के अंदर कहीं ना कहीं किसी रूप में उसको हानि होती होती है। आपकी जन्म पत्रिका का केंद्र बिल्कुल कमजोर हो या केंद्र में कोई ग्रह ही विराजमान ना हो और वहां ऊपर से आपका लगन कमजोर हो, ऊपर से आपका सुख भाव चतुर्थ भाव कमजोर हो, ऊपर से आपका एकादश भाव लाभेश कमजोर हो, लाभ भाव कमजोर हो, ऐसी स्थिति में व्यक्ति को तन मन धन की भरसक नुकसान होता। हमें इससे बचना चाहिए। आइए अब हम आपको बताते हैं इसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए। आप नोट करें, हमें प्रत्येक अमावस्या के दिन अपने पितरों के निमित्त सफेद मिठाई बांटनी चाहिए। और जिस घर में उनके बड़े बुजुर्ग नहीं हैं, माता-पिता नहीं हैं, तो वहाँ हमें पितरों के नाम से दक्षिण दिशा की तरफ हमें देसी घी का दीप अर्पण करके एक लोटे में थोड़ा चीनी, काला तिल मिला करके हमें दक्षिण दिशा में ओम पितृदेवताभ्यो नमः बोलते हुए हमें वो सूर्य की तरफ या दक्षिण दिशा की तरफ वो जल हमें अर्पण करना चाहिए। दक्षिण दिशा में कर देना चाहिए तो ज़्यादा अच्छा रहता है। दूसरी बात, ऐसा आप कम से कम सात अमावस्या कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमें प्रतिदिन गजेंद्र मोक्ष का पाठ करना चाहिए। हमें प्रतिदिन दुर्गा कवच का पाठ करना चाहिए। दुर्गा कवच, गजेंद्र मोक्ष अपने आप में रामबाण साबित होते हैं। हमें दोनों चीजें रोज पढ़नी चाहिए। ऐसा करने से हम किसी न किसी बड़े नुकसान से हमेशा बचते रहेंगे। और साथ में एक चीज आपको और मैं बता देता हूं, अगर संभव हो तो हमें शिव परिवार नामक रुद्राक्ष धारण कर लेना चाहिए। इससे भी हमें बहुत बढ़िया लाभ मिलता है। या गौरी शंकर, शिव पार्वती का रूप का जो रुद्राक्ष होता है, गौरी शंकर हमें धारण करना चाहिए। इससे भी हमें बहुत अच्छा लाभ मिलता है। वर्ष में कोशिश करके पूर्णिमा के दिन हमें पीले रंग की मिठाई कम से कम एक वर्ष लगातार, महीने में एक पूर्णिमा आती है, बारह पूर्णिमा हमें पीली मिठाई बांटनी चाहिए। और जब बारहवीं पूर्णिमा हो तो सवा पाँच मीटर पीला कपड़ा, पांच पीले जनेऊ और पीली मिठाई किसी हमें सन्यासी को जरूर देना चाहिए। ऐसा आप करके देखें दर्शकों, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। तन मन धन की जो हानि होती है वो ईश्वर की कृपा से आपके घर में नहीं होगी। और वर्ष में हमें कम से कम पांच पीपल के पेड़ हमें जरूर कहीं ना कहीं सरोवर के किनारे, धर्म स्थान में, किसी देवालय शिवालय में हमें पांच पीपल के पेड़ वर्ष में पांच तो कम से कम, बाकी आपकी इच्छा हमें जरूर लगा देने चाहिए। ऐसी स्थिति में गोमेद धारण ना करें, ऐसी स्थिति में बेमेल रत्नों को धारण ना करें। ये आप विशेष प्रकार से इन सब चीजों का ध्यान रखें। और अंतिम उपाय, गुरु मंत्र पे पूर्ण श्रद्धा के साथ हमें गुरु मंत्र का प्रतिदिन पाठ करना चाहिए। हमें अगर गुरु दीक्षा हमें नहीं लिया है हमने, तो हमें गुरु दीक्षा ले लेनी चाहिए। खासतौर से दसम महाविद्याओं में एक महाविद्या की दीक्षा लेकर के हमें भगवती की शरण में चले जाना चाहिए। हमारा कोई बाल बाका नहीं कर सकता। जिस प्रकार से इंद्र के राज्य को लौटाने वाली भगवती ही हो सकती हैं। आपने देखा भी होगा, दुर्गा सप्तशती जिन्होंने पढ़ी है उनको ये चीज भली बात मालूम है। तो हमें दसम महाविद्याओं की दीक्षा में भी एक भगवती की दीक्षा, महाविद्या की दीक्षा हमें जरूर लेनी चाहिए। आप ये उपाय करें, आपको विशेष प्रकार का लाभ अवश्य मिलेगा।
कार्यक्रम को अब यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए आपका।
नमस्कार।
और महत्वपूर्ण जानकारियों के लिए आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें, फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
लगभग बीसों लाख का कर्जदार था। लड़के लड़कों से बहुत परेशान था, लेकिन आपके छोटे छोटे नुस्खों के बताए हुए तरीकों से मेरा व्यापार भी चलने लगा और मुझे सुख अनुभव होने लगा।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना न भूलें।